हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि kidney को कैसे डिटॉक्स करें। आ, बहुत सारे पेशेंट ने सोशल मीडिया पे, बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं उन्होंने पूछा है कि kidney को कैसे बीमारियों से बचाया जाए, kidney को कैसे क्लीन किया जाए, kidney को कैसे साफ़ किया जाए। और मैंने आ, सोशल मीडिया पे देखा कि kidney का डिटॉक्स, kidney के सॉल्यूशंस के बारे में जो चीज़ें हैं, kidney की सफाई ऐसे करें, लेमन लें, ये खाना खाएं, ये पानी पिएं, ये जूस पिएं, ये सॉल्यूशन पिएं। 90% इन्फॉर्मेशन साइंटिफिक नहीं है। 90% लोगों ने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से ही चीज़ों को बताया है। 90% लोगों ने प्रोफेशनल गाइडलाइन को फॉलो नहीं किया है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आप कोई भी डिटॉक्स फार्मूला, वो लिवर डिटॉक्स हो, वो kidney डिटॉक्स हो या बॉडी के लिए डिटॉक्स हो, जब तक आप ना लें, जब तक कि आप उसको जांच परख ना लें, साइंटिफिक दृष्टिकोण से आप उसको ना देख लें, आप किसी के कहने से भी कुछ भी मत खा लीजिए, क्योंकि हर चीज़ के अपने इफ़ेक्ट होते हैं, बट हर चीज़ के अपने साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, कम या ज़्यादा। दुनिया में जिस चीज़ का इफ़ेक्ट होता है उसका साइड इफ़ेक्ट भी होता है। उजाला होगा तो अंधेरा भी होगा, अच्छा होगा तो बुरा भी होगा, और इफ़ेक्ट होगा तो साइड इफ़ेक्ट भी होगा। ये बात बिल्कुल सच है, तो ये आपको बात समझनी है। हर चीज़ की एक सही डोज होती है, उस हर चीज़ का अपना एक सही तरीका होता है। ये सब आपको सबसे पहले समझना है। अब हम आते हैं इस बात पे कि आखिर kidney को हम कैसे डिटॉक्स कर सकते हैं, kidney को हम कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं, kidney को हम कैसे बचा सकते हैं। सबसे बुरी बात जो kidney को लगती है, जो kidney के लिए सबसे बुरी बात है, पॉइजन है, आ, वो है स्मोकिंग। सबसे ज़्यादा स्मोकिंग का इफ़ेक्ट आपके फेफड़ों पे, आपके दिल पे, kidney पे और दिमाग पे होता है। उसके बाद आता है नॉन वेज। यदि आप बहुत ज़्यादा मटन खाते हैं तो kidney के लिए mutton is not a good food. उसके बाद आता है आपका medicine. यदि आप रेगुलर स्टीरॉयड लेते हैं, यदि आप रेगुलर पेन किलर लेते हैं या कोई भी ऐसी दवाई लेते हैं जिससे कि आपकी kidney की फंक्शनिंग बदल जाती है, या फिर थायराइड, यदि आपको थायराइड की बीमारी है तो आप अपनी दवाई कभी भी ना छोड़ें, रेगुलर दवाई लें, अदरवाइज़ आपका मेटाबॉलिक फंक्शन तो चेंज होगा ही, आपकी kidney का फंक्शन भी चेंज होगा। ब्लड शुगर, यदि आपको डायबिटीज़ है या ब्लड शुगर आपको है तो आपका शुगर लेवल नॉर्मल रेंज में रहना चाहिए। शुगर के कारण लिवर की जो फंक्शनिंग है वो डायरेक्टली प्रभावित होती है, kidney सेंसिटिव होती है और kidney के इन्फेक्शन और kidney के कमज़ोर होने का रिस्क 200% बढ़ जाता है। ब्लड प्रेशर, यदि आपको डायग्नोस्ड केस है, आप आपको ब्लड प्रेशर की कोई दवाई आप लेते हैं तो रेगुलर दवाई लीजिए, लाइफ स्टाइल मॉडिफाई करिए, वॉक करिए, अच्छी नींद लीजिए।
थायराइड का प्रॉब्लम है तो थायराइड की दवाई लीजिए, टाइम से टेस्टिंग कराइए, फॉलोअप पे जाइए, अपने डॉक्टर की गाइडलाइन को फॉलो करिए। आ, बहुत ज़्यादा फैट यानी कंसनट्रेटेड फैट और शुगर यानी चीनी, सफ़ेद चीनी, सफ़ेद मैदा, सफ़ेद घी, जितना आप कम खाएंगे उतना आपकी kidney ठीक रहेगी। प्लस लेक ऑफ वाटर, यदि आपको बहुत कम पानी मिलता है तो भी kidney को प्रॉब्लम होती है, तो plenty, plenty of liquid and fibre आप दीजिए, वेजिटेबल्स खाइए, फ्रूट्स खाइए, आप लिक्विड लीजिए, हरी सब्जी खाइए, ये सब kidney के लिए अच्छा खाना है। Kidney को जितने भी रेड एंड ग्रीन वेजिटेबल्स हैं और फ्रूट्स हैं सब अच्छे लगते हैं और kidney इन फूड को रिजॉइस करती है। Kidney को जो पसंद नहीं है वो पसंद नहीं है। बहुत ज़्यादा एसिडिक फूड, बहुत ज़्यादा कोलाइडल फूड, बहुत ज़्यादा फैट वाला food, smoking, alcohol, mutton, non veg और हाई प्रोटीन यदि आप रेगुलरली लेते हैं और आप यदि एक्सरसाइज नहीं करते तो आपका यूरिक एसिड बढ़ेगा, आपका फैटी लिवर होगा, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, जिससे कि आपकी kidney की इनडायरेक्ट फंक्शनिंग आपकी प्रभावित होगी। Kidney के लिए जो अच्छा नेचुरल डिटॉक्स है वो आपकी हरी सब्जियां हैं, या फिर आप लौकी का जूस पी सकते हैं, या फिर आप जितने भी आपके हरे लाल फल होते हैं उनका आप जूस ले सकते हैं, वो फ्रूट्स ले सकते हैं। और यदि आप फ्रूट्स खाएं विद ए फाइबर तो ये kidney के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन यदि आपको कोई kidney की प्रॉब्लम है तो फिर आप अकॉर्डिंग योर डाइटिशियन और डॉक्टर्स एक चार्ट फॉलो करें, plus low calorie low five protein आप diet लें, रेगुलर इंटरवल यानी हर दो घंटे पे हल्का हल्का खाना खाएं, प्लस आप आधा गिलास पानी हर घंटे पे पिएं, एक साथ बहुत ज़्यादा लिक्विड ना लें। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो आपकी kidney को प्रिजर्व करेंगी, बचाएंगी। और यदि आप ये kidney को डिटॉक्स रखना चाहते हैं तो आपको ये सारी चीज़ें करनी होंगी नेचुरली, तो आपकी kidney डिटॉक्स भी रहेगी यानी क्लीन भी रहेगी, हेल्दी भी रहेगी और बीमारियों से भी बची रहेगी। Thank you very much and take care yourself.